नमस्कार दोस्तों, हमारे चनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, भारत आश्र से भरी भूमी है। यहां कई मानव निर्मित और प्राकर्तिक चमतकार मौजूद हैं, जो कभी-कभी लोगों को डराने, साथ ही-साथ कभी अचम्बित करने में सफल रहे हैं। आज हम आ हैसे में जगाओं के बारे में। दोस्तों, क्या आपको पता है कि आंदर प्रदेश में एक ऐसा मंदिर है जिसके पिलर्स यानि की खंबे लटकते हैं। जी हां, यह वीरभदर का मंदिर है। वीरभदर मंदिर विजे नगर समराज्जी के वास्तो शिल्प शैली का एक शा आला कि दूसरों के विपरिद उनमें से एक जमीन के संपर्क में नहीं आता है। ऐसा मना जाता है कि खंबे के आशिरवात के लिए नीचे कुछ स्लाइड करके आशिरवात प्रात्त किया जा सकता है। दूसरी खास जीज़ जो लोगों को हैरान करती है वो है तैरते हुए पत्थरों का रहसे। जी हाँ, हिंदू पॉरणिक कथाओं में यह वर्णन है कि रावन से अपनी पत्नी सीता को बचाने के लिए भगवान राम ने रामेश्वरम से एक फ्लोटिंग पुल यानि की तैरते हुए पुल का निर्मान किया था, जो की पाक स्टेट में शेलंका त जैरते हैं। इस तरह के फ्लोटिंग पत्थरों की घटना के पीछे कारण अभी तक विज्ञानिक पुल रूप से पता नहीं लगा पाये हैं, लेकिन कहा जाता है यह वही पत्थर है जिनको राम से तो पुल बनाने में जिनका इस्तमाल किया गया था। इसी कड़ी में ती विज्ञाल चटान के रूप में एक ऐसी धलान पर रखा है जिसे देख कर लोग चौक जाते हैं। दरसल यह पत्थर एक तीर धलान के किनारे पर रखा है लेकिन देखने पर लगता है कि यह पत्थर कभी भी लड़क सकता है। यह चटान लगभग 20 फुट उची होने का इ से देखने परियटक दूर दूर से आते हैं। वही हैरान कर देने वाली बात यह है कि यह विशाल पत्थर अभी भी चटान पर स्थिर खड़ा है। बताते हैं कि 1908 में अंग्रेज हुकूमत ने डर के बारे इस चटान को यहां से हटाने का परियास किया था लेकिन परियास वेर्थ हुआ। यह चटान आज भी ऐसी ही है। कोई आज तक नहीं जान पाए है कि आखिर इस कोण पर यह पत्थर कैसे स्थिर है। इसी कड़ी में एक आखरी रहसे है जुडवा बच्चों का गाउं। जी हां। जुडवा बच्चों की पैदाईश के मामले में यू तो आजीब बात है। यहां आश्यरक रूप से जुडवा बच्चे पैदा होते हैं। वास्तव में यह कहा गिया है कि गाउं में जुडवा लोगों के दोसों से अधिक जोड़े हैं। और इसमें ऐसे बच्चे भी शामिल हैं जिनकी माताओं का दूर-दूर के इलागों के प दोस्तों अगर आपको हमारी यह खास जनका यह अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर भी कीजिए। धन्यवाद।